दोस्तों चैरी में मौजूद फाइबर काफी जादा होता है इसके एक कप में तीन ग्राम फाइबर होता है हाला कि फाइबर की इस मात्रा से दुस्परवाव होने की संभावना नहीं है यदि आप बहुत उच्च फाइबर आहर की हिस्चे के रुप में चैरी खाते हैं तो आपको पेट में गैस, एठन या ब्लोटिंग का अनुभाव हो सकता है खास कर यदि आप थोड़ी सी अवदी में अपने फाइबर सेवन में तेजी से वृद्धी करते हैं हाला कि चैरी पोशक तत्तो के साथ परिपूर्ण होती हैं लेकिन अधिक मात्रा में इसके सेवन से पोशक तत्तो की कमी हो सकती है यदि आप अन्य आवशक पोशक तत्तो के स्थान पर चैरी खा रहे हैं यदि आपको चैरी से अलर्जी है तो इसके सेवन से आपको खतरनाग दुस्परवाव हो सकते हैं American Academy of Allergy, Asthema और Immunology बताते हैं कि चैरी अलर्जी वाले एक वेक्ति में बंदगला, स्वास और पित्ती की कमी जैसे समस्या का कारण हो सकती है यदि आप चैरी खाने के बाद इन में से किसी भी लक्षन का अनुभव करते हैं तो इन्हें अपने आहार में शामिल करने से बचे